हेलो Class4, आज हम करेंगे पाठ 11 पेंसिल की आत्मकथा। आत्मकथा यानी कि अपने बारे में बताना कि मैं कैसे आई, मुझे कैसे बनाया गया, मुझे पहली बार कब इस्तेमाल किया गया। बच्चों, मैं पेंसिल हूँ जो कि हर बच्चे के बस्ते में ज़रूर होती है। क्या आपने यह जानने की कोशिश की है यह नन्ही सी पेंसिल कैसे बनी? नहीं मालूम, कोई बात नहीं, आज मैं आपको अपने बारे में सब कुछ बताऊंगी। बच्चों, बात है सन 1564 की। इंग्लैंड के एक शहर बोरोडेल में एक रात एक भयंकर तूफान आया। तूफान इतना भयंकर था कि पेड़ अपनी जड़ों से बुरी तरह उखड़ गए। दूसरे दिन जब चरवाहे अपने जानवरों को चराने जंगल में गए तो उन्होंने देखा कि वृक्षों की जड़ों के साथ-साथ जमीन के निचले हिस्से से कुछ काला पत्थर जैसा पदार्थ भी उखड़ कर बाहर आ गया है। तो बच्चों, इसी दिन मेरा जन्म हुआ। चरवाहों ने समझा यह काला पदार्थ, पदार्थ यानी कि चीज, सामान कुछ भी, कोयला है। अतः वह इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके घर ले गए, परंतु जलाने पर वह ना तो जला और ना ही पिघला। इस सारे काम में चरवाहों के हाथ पैर काले जरूर हो गए। उन्होंने सोचा इसका प्रयोग जानवरों पर निशान लगाने में किया जा सकता है। इसका नाम बैड रख दिया गया। इस तरह चरवाहों को अपनी भेड़ बकरियां पहचानने में आसानी होने लगी। समस्या यह थी कि इसका इस्तेमाल करने पर, इस्तेमाल यानी कि यूज़, हाथ, मुंह और कपड़े आदि काले हो जाते थे। बच्चों, मानव ने कभी मुश्किलों से हार नहीं मानी, बल्कि उस पर हिम्मत से जीत प्राप्त की है। उन चरवाहों ने बेड के आधे हिस्से में सूत का धागा लपेट दिया। इस तरह जन्म के बाद मुझे कपड़े पहनने का मौका भी मिल गया। बच्चों, मेरा शुरू का रूप कुछ ऐसा ही था। ये पेंसिल अपने बारे में बता रही है। धीरे धीरे पूरे इंग्लैंड में कई कामों में मेरा प्रयोग तेज़ी से बढ़ने लगा। सन 1565 में बेड के लंबे पतले टुकड़ों को लकड़ी में फंसा कर लिखने और चित्रकारी, चित्रकारी यानी कि ड्राइंग बनाना, करने की शुरुआत हुई। फिर तो मेरा प्रयोग दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा। धीरे धीरे सूतली की जगह लकड़ी ने ले ली और आजकल प्रयोग होने वाले पेंसिल का प्रारंभिक रूप तैयार हो गया। इंग्लैंड की ज़रूरतें तो अपने ही देश के बेड से पूरी हो जाती थी, परंतु यूरोप के पास यह कम मात्रा में था। बच्चों, कहते हैं ना कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है।
आवश्यकता आविष्कार की जननी है का मतलब कि जब हमें ज़रूरत पड़ती है, आवश्यकता पड़ती है तो हम कोई ना कोई चीज़ निकाल ही लेते हैं। जननी मतलब जन्म देना। यूरोप वालों ने थोड़े से बेड में गंधक और गोंद मिलाकर मुझे बनाया, परंतु इस तरह मेरी लिखाई फीकी हो गई। बाद में लिखाई को गूढ़ा करने का भी हल निकाला गया। अब बेड का नाम ग्रेफाइट पड़ गया। जब फ्रांस और इंग्लैंड में युद्ध हुआ तो इंग्लैंड ने ग्रेफाइट भेजना बंद कर दिया। तब फ्रांस के राजा ने इंजीनियर निकोलस को ग्रेफाइट का कोई और हल ढूँढने का आदेश यानी कि हुक्म दिया। निकोलस ने बहुत प्रयोग किए और काफ़ी मेहनत के बाद उसे पता चला कि ग्रेफाइट के चूरे में मट्टी मिलाकर बारीक बारीक टुकड़े बनाए जा सकते हैं, जिन्हें भट्टी में पकाकर मजबूत भी किया जा सकता है। धीरे धीरे और प्रयोग होते गए। अब मिट्टी की मात्रा को घटा बढ़ाकर मेरा गूढ़ा फीका रूप बनने लगा। यानी कि बच्चों, अगर ग्रेफाइट में मिट्टी की मात्रा यानी कि अमाउंट को बढ़ा घटा दिया जाए तो फीका हो जाता, बढ़ा दिया जाए तो गूढ़ा हो जाता। बच्चों, आप भी बाज़ार से चित्रकारी के लिए फीकी और लिखने के लिए गूढ़ी पेंसिल लेते हो ना? और यहाँ पे आप हल्का सा ध्यान दीजिएगा, अगर मिट्टी को घटा दिया जाता था तो पेंसिल की लिखाई गूढ़ी हो जाती थी, मतलब डार्क हो जाती थी, और अगर बढ़ा दिया जाता था तो फीकी हो जाती थी। सन 1950 में तरल ग्रेफाइट से मुझे बनाने के प्रयोग किए गए। तरल यानी कि लिक्विड। इस तरह से तो मेरी लिखाई और फीकी हो गई और लिखने वालों को बहुत दबा दबा कर लिखना पड़ता था। अगर गलत लिखा भी जाता तो मेरा लिखा मिटाना बहुत कठिन हो जाता, इसलिए मेरा पुराना रूप ही सबको पसंद आया। देखा बच्चों, कैसे सन 1564 में मेरे जन्म से लेकर आज 21वीं सदी शताब्दी शताब्दी यानी सौ साल तक मैंने कितना लंबा सफ़र तय किया है। अलग अलग प्रयोगों से निकल कर मैंने कितने सुंदर रंग बिरंगे और आकर्षक आकर्षक रूप धारण कर लिए हैं। आजकल मैं और भी नए रूपों में मिलने लगा हूँ, जैसे क्लिक वाली, छोटे छोटे तीखे सिक्कों वाली, रंगदार सिक्कों वाली। स्कूल में नए दाखिल होने वाले छोटे बच्चों के लिए तो मेरा खास तौर पे श्रृंगार किया जाता है। श्रृंगार मतलब सजाया जाता है। बच्चे सुंदर सुंदर पेंसिल देख के खुश हो जाते हैं ना, इसीलिए सुंदर सजीले रंग बिरंगे रूप में मुझे देखकर बच्चे खुशी खुशी लिखना सीखते हैं और जीवन की बुलंदियों बुलंदियों की राह पर चल पड़ते हैं। बुलंदियों मतलब ऊंचाइयों कि बच्चों लिखोगे पढ़ोगे तभी आप जीवन में कुछ ऊँचा और बड़ा कर सकोगे। प्यारे बच्चों, अब मैं अपने बारे में जो दिलचस्प बातें बताने लगी हूँ, उसे सुनकर तुम हैरान हो जाओगे। मैं एक बार मैं एक बार मैं एक साधारण सॉरी मैं एक बार एक एक साधारण पेंसिल फोर्टी फाइव थाउजेंड शब्द लिख सकती हूँ। अगर आप मेरे से एक लंबी रेखा यानी कि लाइन लकीर खींचोगे तो लगभग थर्टी फोर मील लंबी रेखा बन जाएगी। आपने देखा मुझे बनाने में बहुत धन और मेहनत लगती है, इसलिए ज़रूरत पड़ने पर ही मुझे छीला करो। कई शरारती बच्चे मुझे बेकार में ही छील छील कर फेंकते रहते हैं। मेरा उचित इस्तेमाल करके आप जो भी चाहो, जैसे चित्रकार, लेखक, इंजीनियर आदि बनने का सपना पूरा करना, यही मेरी शुभकामनाएँ हैं। तो इसमें बच्चों पेंसिल की कहानी बताई गई है और अंत में ये भी कहा गया है कि पेंसिल को छील छील कर बेकार नहीं करना चाहिए। अब हम करेंगे पाठ अभ्यास। सबसे पहले हम करेंगे शब्दार्थ यानी कि वर्ड मीनिंग्स। नन्ही, छोटी, इस्तेमाल, प्रयोग, मुश्किल, कठिन, आवश्यकता, ज़रूरत, श्रृंगार, सजावट, दिलचस्प, मज़ेदार, कामनाएँ, इच्छाएँ, चरवाहा, भेड़ बकरियाँ चराने वाला, जननी, जन्म देने वाली या माँ, शताब्दी, सौ साल, आदेश, हुक्म, मजबूत, पक्का, आकर्षक, मन को मोह लेने वाला यानी कि अट्रैक्टिव, उचित, सही, ठीक। पढ़ो, समझो और लिखो। लिखना, पढ़ना, मुश्किल, आसान, हार, जीत, पक्की, कच्ची, घटाना, बढ़ाना, गूढ़ा, फीका, लंबी, छोटी। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। सबसे पहला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर वन, पेंसिल का आविष्कार कब और कहाँ हुआ? उत्तर, पेंसिल का आविष्कार 1564 में इंग्लैंड के शहर बोरोडोल में हुआ। क्वेश्चन नंबर टू, तूफान आने के बाद चरवाहों ने जंगल में क्या देखा? उत्तर, तूफान आने के बाद चरवाहों ने जंगल में देखा कि वृक्षों की जड़ों के साथ साथ जमीन के निचले हिस्से से कुछ काला पत्थर जैसा पदार्थ पदार्थ भी उखड़ कर बाहर आ गया था। क्वेश्चन नंबर थ्री, चरवाहों ने हाथों पैरों को काला होने से बचाने के लिए क्या किया? उत्तर, चरवाहों ने हाथों पैरों को काला होने से बचाने के लिए बेड के आधे हिस्से में एक सूत का धागा लपेट दिया।
क्वेश्चन नंबर फोर, बैट से लिखने और चित्रकारी करने की शुरुआत कब और कहाँ हुई? उत्तर, बैट से लिखने की शुरुआत सन 1565 में इंग्लैंड में हुई। क्वेश्चन नंबर फाइव, पेंसिल की लिखाई को गूढ़ा या फीका करने के लिए क्या किया जाता था? उत्तर, पेंसिल की लिखाई को गूढ़ा या फीका करने के लिए मिट्टी की मात्रा को घटा बढ़ा दिया जाता था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तरल ग्रेफाइट से बनी पेंसिल पसंद क्यों न की गई? उत्तर, तरल ग्रेफाइट से बनी हुई पेंसिल की लिखाई फीकी थी और लिखने वालों को बहुत दबा दबा कर लिखना पड़ता था। इसके अलावा इसकी लिखाई को मिटाना भी बहुत कठिन था। क्वेश्चन नंबर सेवन, आजकल बाजार में किस प्रकार की पेंसिल मिलती है? आंसर, आजकल बाजार में क्लिक वाली, छोटे छोटे सिक्कों वाली, रंगदार सिक्कों वाली आदि पेंसिल मिलती है। तो ये थे आपके प्रश्न उत्तर। अब हम करेंगे खाली स्थान भरो। इंग्लैंड में एक रात भयंकर तूफान आया। जमीन के निचले हिस्से से काला पत्थर भी उखड़ कर बाहर आ गया। बैट का प्रयोग जानवरों को निशान लगाने में किया जाने लगा। बेड के आधे हिस्से में सूत लपेट दिया गया। बेड में गंधक और गोंद मिलाकर प्रयोग किया गया। ग्रेफाइट में मिट्टी की मात्रा को बढ़ाकर लिखाई फीकी की जा सकती है। आप ध्यान दीजिएगा, मात्रा मिट्टी की बढ़ा दो तो लिखाई फीकी हो जाती है और अगर घटा दो तो गूढ़ी हो जाती है। एक साधारण पेंसिल 45,000 शब्द लिख सकती है। अब हम करेंगे वाक्य बनाओ। सबसे पहला अक्षर पेंसिल। मैं रोज स्कूल दो पेंसिल लेकर जाता हूँ। भयंकर, कल शाम बहुत ही भयंकर तूफान आया था। जंगल, जंगल में तरह तरह के वृक्ष होते हैं। पदार्थ, पानी एक तरल पदार्थ है। कोयला, पहले लोग चूल्हे में कोयला जलाकर खाना पकाते थे। समस्या, हर समस्या का हल होता है। शताब्दी, एक शताब्दी में सौ साल होते हैं। रंग बिरंगे, तितलियों के पर, पर यानी कि पंख रंग बिरंगे होते हैं। ठीक या गलत का निशान लगाएं। बैट से हाथ नीले पीले हो जाते थे, गलत। बैट से हाथ काले हो जाते थे, नीले पीले नहीं। बैट के टुकड़ों को लकड़ी में फंसाकर भेड़ बकरियों पर निशान लगाए जाते थे, गलत, क्योंकि लकड़ी के टुकड़े बच्चे नहीं लगाया जाता था, बल्कि सूत से चारों तरफ बेड के टुकड़ों को लपेट दिया जाता था। नंबर थ्री, पेंसिल को बनाने में कोई खास प्रयोग नहीं करने पड़े। गलत, बहुत प्रयोग करने पड़े थे। पेंसिल को छील छील कर सुंदर सुंदर फूल बनाने चाहिए। गलत, एक साधारण पेंसिल तेरह मील लंबी रेखा खींच सकती है। गलत, कितनी मील लंबी खींच सकती है? थर्टी फोर। अब हम करेंगे मिलान करो। हाथ, मुंह, गूढ़ा, फीका, रंग बिरंगे, सुंदर, सजीले, घटा, बड़ा। अब हम करेंगे वचन बदलो, यानी कि यहाँ पे एक दिए हुए हैं, आपको एक से अनेक करने हैं। जड़, जड़ें, हिस्सा, हिस्से, टुकड़ा, टुकड़े, मुश्किल, मुश्किलें, ज़रूरत, ज़रूरतें, जानवर, जानवरों, प्रयोग, प्रयोगों, वृक्ष, वृक्षों, पत्थर, पत्थरों। जब एक ही शब्द का प्रयोग दो बार हो तो ऐसे शब्दों को पूर्ण पुनरुक्त शब्द कहते हैं। तो ऐसे शब्दों से हमें यहाँ पे वाक्य बनाने हैं। साथ साथ भाई बहन दोनों साथ साथ खेल रहे थे। अलग अलग राम और रहीम अलग अलग स्कूल में जाते हैं। छोटे छोटे बिल्ली के छोटे छोटे बच्चे बहुत सुंदर थे। खुशी खुशी माँ ने खुशी खुशी अपने बच्चे का स्कूल में दाखिला करवाया। धीरे धीरे मैंने अपने गणित के सारे सवाल धीरे धीरे हल कर लिए। छील छील बंदर ने सारे केले छील छील के खा लिए। बारीक बारीक माँ ने प्याज बारीक बारीक काटे। जब किसी अक्षर में से एक अक्षर आधा और दूसरा वही अक्षर पूरा हो, मतलब सेम अक्षर होने चाहिए, जैसे आधा च है तो संग में पूरा च होना चाहिए, तो ऐसे शब्दों को हम द्वित्व शब्द कहते हैं। तो ऐसे ही शब्द हमें पाठ से में से ढूंढ कर लिखने हैं। तो पहला शब्द है हिस्से, आधा स और पूरा स को मिला के बना हिस्से। हिम्मत, मिट्टी, सिक्को। यहाँ पे नन्ही लिखा हुआ है क्योंकि और कोई शब्द इस पाठ में नहीं मिल सका। आपको कोई मिले तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताइएगा। अब इन शब्दों में बिंदु या चंद्र बिंदु लगाकर इन्हें शुद्ध रूप में लिखिए। सबसे पहले बातें, बातें में बातें में हमने लगाया बिंदी। मैं, मैं में भी बिंदी। में, में पर भी हमने लगाई बिंदी। हूँ, हूँ पे बच्चों यहाँ पर होगा चंद्र बिंदु। प्रिंटिंग में यहाँ हो नहीं सका तो आप ये अभी देखकर कर लीजिए। चरवाहो, चरवाहो में बिंदी। नहीं, बिंदी। गंधक, ग के ऊपर बिंदी। गूंद गूंद के ऊपर आता है चंद्र बिंदु। इंग्लैंड इंग्लैंड पे हो, लगा दी हमने बिंदी। फ्रांस फ्रांस पे भी लगाई हमने बिंदी। इंजीनियर पे भी बिंदी। और किस पे बिंदी लगानी है? मैंने, मैं के ऊपर यहाँ पर हमने लगाई बिंदी। तो ये आप, ये जो दो शब्द हैं ये चंद्र बिंदु वाले हैं सिर्फ, और बाकी सब कौन से हैं? बिंदी वाले शब्द हैं। तो ये चंद्र बिंदु वाले शब्द आप थोड़े ध्यान से अपने पुस्तकों में कर लीजिए। इन शब्दों में से संयुक्त अक्षर वाले शब्दों पर गोला लगाएँ। अब संयुक्त अक्षर वाले शब्द वो होते हैं जो दो शब्द आपस में मिलकर बनते हैं, कोई नया शब्द बनता है, उसे हम कहते हैं संयुक्त अक्षर। जैसे फ और र, फ के पैर में है र, तो ये हो गया संयुक्त अक्षर वाला शब्द। तो बच्चों आपने देखा कि ये सारे एक तरह से संयुक्त अक्षर वाले शब्द ही हैं। जी हाँ, जैसे फ के पैर में र, प के पैर में र, त और र को मिला के त्रय, और ग और र, श और र को मिला के श्र, प और त को मिला के प्राप्त। शब्द में से नए शब्द बनाएँ। यहाँ पे पहले से ही बना के इन्होंने रखा हुआ है और कोई शब्द दिया नहीं है। तो इस तरह आपका ये पाठ अब यहीं समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको ये पाठ पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe to our channel. Thank you very much everyone.